अगर आप भी गर्मी के मौसम में चिलचिलाती धूप और तेज़ गर्मी से राहत पाने के लिए ठंडी जगहों पर जाने की प्लानिंग कर रहे हैं तो ऐसे में Arunachal pradesh आपके लिए एक बढ़िया जगह साबित होगी, जहां आप आराम से गर्मी की छुट्टियां बिता सकते हैं। Arunachal pradesh, जिसे सूरज की भूमि भी कहा जाता है, बहुत ही खूबसूरत और देखने योग्य स्थान है। अपने देश में सबसे पहले यहीं सूर्योदय होता है। यही वजह है कि इसे उगते सूरज की भूमि कहा जाता है। यहाँ की सुंदरता और संस्कृति से प्रभावित होकर देश से ही नहीं बल्कि विदेशों से भी हर साल लाखों लोग यहाँ घूमने के लिए आते हैं। सर्दियों के दौरान यहाँ पर तापमान माइनस में चला जाता है। गर्मियों में भी यहाँ का नज़ारा बेहद रोमांचक और सुंदर होता है। अगर आप भी गर्मियों में घूमने का प्लान बना रहे हैं तो आइए जानते हैं Arunachal pradesh में ऐसी कौन सी जगह है जहाँ पर आपको ज़रूर जाना चाहिए। सबसे पहले है tawang monestry. tawang monestry या tawang मठ भारत का सबसे बड़ा बौद्ध मठ है। ये मठ एक tawang युद्ध स्मारक के रूप में स्थापित किया गया है। ये tawang नदी की घाटी में बसे एक छोटे से कस्बे tawang के पास स्थित है, जो बौद्ध तीर्थयात्रियों के अलावा भी सब लोगों को अपनी तरफ खींचता है। 300 साल पहले बने इस मठ को बौद्ध भिक्षुक अंतर्राष्ट्रीय धरोहर मानते हैं। इसे 1680 में बनवाया गया था। इसमें 570 से ज़्यादा बौद्ध भिक्षुक रहते हैं। समुद्र तल से 10,000 फुट की ऊंचाई पर tawang चू घाटी में बने इस मठ में दुनिया भर के बौद्ध भिक्षुक और पर्यटक आते हैं। पहाड़ी पर बने होने के कारण tawang मठ से पूरी tawang घाटी के खूबसूरत दृश्य को देख सकते हैं। यह मठ दूर से दुर्ग जैसा दिखाई देता है। इसके प्रवेश द्वार का नाम काकालिंग है, जो देखने में झोपड़ी जैसा लगता है। इसकी दो दीवारों के निर्माण में पत्थरों का प्रयोग किया गया है। इन दीवारों पर खूबसूरत चित्रकारी की गई है, जो आपको बहुत पसंद आएगी। Arunachal में घूमने की दूसरी जगह रहेगी bumla pasa या बोमला दर्रा। ये Arunachal pradesh और तिब्बत के लाहोखा विभाग के बीच हिमालय पर्वत का एक पहाड़ी दर्रा है। यह tawang शहर से 37 किलोमीटर दूर और समुद्र तल से 15,200 फीट की ऊंचाई पर बसा हुआ है। यह त्रिकोणीय पहाड़ियों के बीच बना हुआ है। यहाँ पर तिब्बत से आए दलाई लामा ने शरण ली थी। यहाँ पर भी बहुत सारे बौद्ध मठ हैं। प्राचीन काल में यहाँ से व्यापार का रास्ता होता था। ये भी आपको जरूर पसंद आएगा। Arunachal में घूमने की तीसरी जगह है सेला दर्रा। सेला दर्रा पश्चिमी कामेंग जिले और tawang को जोड़ने का एकमात्र रास्ता है। ये तिब्बती बौद्ध धर्म में एक पवित्र स्थान माना जाता है। बौद्धों का मानना है कि यहाँ पर 101 पवित्र झीलें हैं। यह दर्रा समुद्र तल से 13,700 फीट की ऊंचाई पर है और tawang शहर के केंद्र से 67 किलोमीटर की दूरी पर है। साल के ज़्यादातर समय पर यहाँ पर बर्फ जमी रहती है। आप यहाँ पर ढलानों में कुछ याकों को चरते हुए देख सकते हैं। चौथी जगह जो आपको ज़रूर पसंद आएगी वो है नूरनांग वाटरफॉल, जिसे बोंग बोंग वाटरफॉल के नाम से भी जाना जाता है।
ये देश के सबसे सुंदर वाटरफॉल्स में एक है। यहाँ पर पानी 100 मीटर की ऊंचाई से नीचे गिरता है। नूरनांग नदी सेला दर्रे की उत्तरी ढलान से निकलती है। झरने के आगे इसका संगम tawang नदी में होता है। नूरनांग नदी और नूरनांग झरने का नाम नूरा नाम की एक स्थानीय मोनप्पा लड़की के नाम पर रखा गया है, जिसने उन्नीस सौ बासठ के चीन युद्ध के दौरान नूरनांग की लड़ाई में भारतीय सेना की मदद की थी। अरुणाचल की पांचवी जगह जो आपको पसंद आएगी वो है सेनगेस्टर झील। ये झील पर्यटकों की पहली पसंद है, जिसे देखने के लिए दूर दूर से पर्यटक आते हैं। कांच जैसा साफ पानी और आसमान में छाए काले बादल देखने लायक होते हैं। यहाँ पर बहुत सारी फिल्मों की शूटिंग भी हुई है। कोयला फिल्म में माधुरी दीक्षित के ऊपर यहाँ पर एक गाना फिल्माया गया था। उसके बाद से इसको माधुरी झील के नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों, ये थी अरुणाचल में घूमने की कुछ शानदार जगह जहाँ पर आप गर्मी की छुट्टियाँ काट सकते हो। तो अरुणाचल घूमने के लिए आइए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ये जगह आपको कैसी लगी। और travel वीडियो, travel न्यूज़ और अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।